Hello friends, welcome to my channel SMCI NEXT. And इस वीडियो के अंदर जो है वो हम communitymedicine के अंदर एक important topic adolescent health programme के बारे में जो है वो डिटेल के अंदर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। इसके कौन से मेन तीन की कंपोनेंट, तीन की स्ट्रेटजीज जो है वो हम इसके अंदर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक Adolescent Health Programme के बारे में। तो ये जो Adolescent Health Care Programme है उसका हम थोड़ा सा बेसिक समझते हैं। देखो, बच्चों के लिए पीडियाट्रिक है एंड मदर एंड चाइल्ड उनके रिप्रोडक्शन और उनके लिए गायनेकोलॉजिस्ट भी है। बट ये एक ऐसी एज ग्रुप है जिसको अभी हेल्थ रिक्वायरमेंट जो है वो सबसे ज़्यादा है, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। तो उनके लिए जो है हम अभी कम्युनिटी बेस्ड जो है वो हम उनको कैसे हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि इनको जो है वो गाइडेंस जो है वो सबसे ज़्यादा चाहिए। एक्चुअली इनको काउंसलिंग ज़्यादा चाहिए, इनको मेंटल सपोर्ट ज़्यादा चाहिए, टेंडर केयर ज़्यादा चाहिए, एक कंपेनियन चाहिए, फ्रेंडली एटमॉस्फेयर चाहिए। तो उसके लिए जो है वो एक हेल्थ स्ट्रेटजी की हम बात करें तो उनके अंदर हेल्थ एंड एजुकेशन दोनों सेक्टर को जो है वो मिलके इस Adolescent Health Care Programme को सक्सेसफुल बनाने के लिए काम जो है वो करना पड़ेगा। तो उसमें जो गवर्नमेंट ने जो है वो एक कॉम्प्रहेंसिव हम बोल सकते हैं एक स्ट्रेटजी जो है वो अपनाई है, जिसमें सबसे पहला ही की कंपोनेंट है उनका न्यूट्रिशन। क्योंकि अभी जो आदतें पड़ती है वो पूरे लाइफ टाइम जो है वो कंटिन्यू होती है। तो अच्छी आदतें पड़ने में टाइम भी लगता है, हाँ, बुरी आदतें जल्दी लग जाती है। तो इनको न्यूट्रिशन, प्रोटीन डाइट कैसे ज़्यादा लेनी है, फिर जो फैटी फूड है उसको कम लेना है, फ्राइड फूड कम करना है, बीएमआई अपना जो है वो मेंटेन करना है, बॉडी है जो फिजिकल बॉडी जो है उसको मेंटेन करना है, ये सारी चीज़ें जो है वो उनको सिखाना। एंड इसी एज ग्रुप पे जो है वो सेक्सुअल एक्टिव होता है तो उनको proper sexual education, reproductive education जो है वो प्रॉपरली देना। अब थ्रू हेल्थ फैसिलिटी जो है वो देना अभी के लिए जो है वो कन्वीनियंट है। Through the educational system through अभी भी हेल्थ एंड मतलब रिप्रोडक्टिव एजुकेशन, सेक्सुअल एजुकेशन जो है वो फिजिबल नहीं है, ऐसा जो है वो ना बोला जाता है, ठीक है। और जो सबसे और दूसरे जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट जो है जिसके अंदर आ जाता है सब्सटेंस अब्यूज़ को जो है वो टैकल करना। अभी के सोसाइटी के अंदर जो adolescent में सबसे एक इमर्जिंग और बहुत ही डेंजरस प्रॉब्लम जो है वो है सब्सटेंस अब्यूज़, या गांजा की लत लग जाना, सिगरेट की लग जाना, दारू की, है ना। और मेंटल इलनेस, मेंटल इलनेस का भी जो प्रिवेलेंस जो है वो अभी के जो जनरेशन है उनके अंदर जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो एनजाइटी, डिप्रेशन का शिकार ना हो जाए, क्योंकि ये एज ग्रुप ऐसी है कि यहाँ पे से उनकी पूरी लाइफ जो है वो डिसाइड होने वाली है। स्ट्रेस सबसे ज़्यादा होता है इस एज ग्रुप के दरमियान। सो मेंटल जो इलनेस है उनका काउंसलिंग करना, उनको गाइडेंस देना, ये सारी चीज़ें जो है उनको मेडिटेशन सिखाना, योगा सिखाना, इसके थ्रू हम मेंटल इलनेस को भी जो है वो टैकल तो जो है वो कर सकते हैं। और जेंडर बेस्ड वायोलेंस अभी सबसे पहली जो स्ट्रेटजी है that is the ARSH. What is the full form? Adolescent reproductive and sexual health programme. इसके बेस के अंदर क्या करना है, तो जो एग्जिस्टिंग फैसिलिटी है, सब सेंटर है, पीएचसी है, सीएचसी है, देखो गवर्नमेंट जो है वो अब सिर्फ Adolescent के लिए तो अलग से हॉस्पिटल खोल नहीं सकते। तो क्या करते हैं भाई, जो अवेलेबल है सब सेंटर है या फिर पीएचसी है, उन पर एक फिक्स डे रख दो, फिक्स टाइम रख दो कि इस दिन पे जो है वो Adolescent को जो है वो प्रॉपरली देखेंगे, उनको जो है हम बुलाएंगे। आप वीकली बुलाओ, बाई वीकली बुलाओ, मतलब एक fix day and fix timing जो है उनके लिए। इसलिए इसको AFHC मतलब कि Adolescent फ्रेंडली हॉस्पिटल क्लिनिक्स, या ये एक सुविधा है जिसके अंदर मेन कौन से कंपोनेंट्स को जो है वो टैकल किया जाएगा। तो उसके अंदर मेनली जो है वो contraception, menstruation hygiene, sexual tract means sexually transmitted infections and the most and most prevalent thing in India, anaemia. तो Adolescent फ्रेंडली हॉस्पिटल क्लिनिक्स जो है एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जिनके अंदर Adolescent के अंदर जो है एक्चुअली ये चार कंपोनेंट जो है उनको प्रॉपरली टैकल करना है, बराबर। उनका फैसिलिटी बेस्ड काउंसलिंग हो, कम्युनिटी बेस्ड तो उनको सपोर्ट है ही, फैसिलिटी बेस्ड भी काउंसलिंग हो उनका। और जो सबसे मोस्ट इफेक्टिव जो स्ट्रेटजी मुझे भी लगती है वो है आउटरीच एक्टिविटीज़। आउटरीच एक्टिविटीज़ मतलब उनको जो है हॉस्पिटल लाने से बेटर है वो स्कूल जिसमें पढ़ रहे हैं या जिस कॉलेजेस में है वहाँ पे डॉक्टर जाए और उनके जो क्वेरीज है, जो भी क्वेश्चंस वगैरह जो है उनको सॉल्व करे। That is very key component. या and village health and nutrition day, अगर कोई विमेन जो है वो स्कूल या कॉलेजेस में नहीं जाती है, स्कूल ड्रॉप आउट है, तो भी जो विलेजेस के अंदर जो है वो health and nutrition day organised होते हैं, उनके अंदर उनकी समस्याओं का जो है वो समाधान किया जाए। या सबसे बड़ा प्रॉब्लम एनीमिया, और एनीमिया के लिए तो अभी क्या बोले, WIFS, that is a weekly iron folic supplementations, the must to follow strategy. उसके अंदर उनको जो है वो आयरन जो है वो वीकली 100 मिलीग्राम जो एलिमेंटल एब्जॉर्ब हो, और उसके साथ साथ जो है वो फॉलिक एसिड जो है वो 500 माइक्रोग्राम हो, या फिर हम 0.5 मिलीग्राम भी जो है उसको बोल सकते हैं। एक्चुअली उसको अभी मुझे भी लगता है कि टैबलेट के फॉर्म में तो बच्चियों को देते हैं तो वो तो फेंक देती है। सो बेटर है कि उसको कुछ च्यवनप्राश जैसे फॉर्म में हो तो अच्छा है। नो डाउट अभी जो आटा आता है उसको आयरन जो है वो उसके अंदर ऐड करके जो है वो आटा आता है, बट मुझे नहीं लगता गांव के अंदर कोई फोर्टिफाइड आटा यूज़ करते हैं डायरेक्ट। वो तो गेहूं ही लेते हैं और उसका वो फिर आटा अपने वो घर पे या फिर जो घंटी होती है वहाँ पे जाके जो है वो करवाते हैं।
तो वो स्ट्रेटजी मुझे भी ज़्यादा इतनी सक्सेसफुल होगी ऐसा लगता नहीं है, बट एक चीज़ हो सकता है कि उसका पाउडर फॉर्म एक च्यवनप्राश के फॉर्म में हो कि भाई आपको जो डेली का एक स्पून खाना है तो शायद वो ज़्यादा सक्सेसफुल होगा, क्योंकि टैबलेट में होता क्या है, मैं अभी हम जाते हैं तो देते हैं तो वो वॉमिटिंग हो जाती है, उनको नोजिया होता है, फिर वो दूसरी बार लेते ही नहीं, उनको दस का पैकेट दिया हो, एक दो तीन खाया फिर पूरा कचरे में ही जाता है। वो एक गवर्नमेंट को भी रीथिंक करना चाहिए कि भाई हमको टैबलेट देनी है या कुछ अच्छा ऑल्टरनेटिव जो है वो दे। फिर उसके साथ साथ हम टारगेट ग्रुप्स का स्क्रीनिंग किस तरीके से, तो उसका हीमोग्लोबिन एस्टिमेशन करके कर सकते हैं, उनका जो पैलर वगैरह चेक करके। एंड एनीमिया जो है वो गांव के अंदर होने में एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न होता है हुकवर्म, जो इंटेस्टाइन में होता है वहाँ पे चिपक जाता है, थोड़ा थोड़ा सा ब्लड लॉस जो है वहाँ से होता रहता है और फिर उनके कारण जो है वो एनीमिया होता है। तो हर साल में जो है वो टू टाइम्स जो है वो उनको अल्बेंडाजोल की जो है 400 मिलीग्राम की टैबलेट देना, तो उससे क्या होगा कि हुकवर्म जो है वो मर जाते हैं, तो फिर एनीमिया जो है वो भी अपने आप जो है वो ठीक हो जाएगा। एंड एटलीस्ट अगर डाइट ही इंप्रूव कर दे तो, तो बाहर से कुछ देने की ज़रूरत नहीं, मतलब आयरन जिसमें से अच्छा मिलता है, फॉलिक एसिड जिसमें से अच्छा मिलता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स गुड़ है, जो वाइट वाला नहीं ब्लैक वाला जो आयरन लोहे के तवे में बनता है ना, सो उसके अंदर जो है वो आयरन वो होता है। अब जो थर्ड स्ट्रेटेजी के जो हम बात करें तो उस पर सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो फीमेल के अंदर Menstrual Hygiene उनको सिखाना। अब इसके लिए हम जो है वो क्या कर सकते हैं, तो प्रॉपरली उनको नॉलेज दे, प्रॉपर सही इन्फॉर्मेशन दे उनको, that is the most important thing. अभी हम जो है वो इन्फॉर्मेशन की दुनिया से घिरे हुए हैं, इतने सारे इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन, हम आजू बाजू में कौन सी राइट है कौन सी रॉन्ग है पता ही नहीं चलता। तो ऐसे कोई भी ऐसे वीडियोस बना बना के डाल देता है, एक दिन में वेट कम कर दो, एक दिन में ये कर दो, चार घंटे में घंटों में ये कर दो, वो सब व्यूज़ बना बढ़ाने की बातें होती है, सिर्फ कुछ होता नहीं उससे। तो जो राइट एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करना थ्रू फॉर्मल चैनल्स करे तो अच्छी बात है, या तो उनको सिखाने के लिए हम जो है वो कम्युनिटी बेस्ड जो है वो उनको हेल्थ एजुकेशन इंश्योर कर सकते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो है वो रीजनेबल प्राइस के अंदर उनको सैनिटरी पैड नैपकिन जो है वो उनकी अवेलेबिलिटी कराना, बराबर ना। पैड मैन मूवी भी एक इसके ऊपर बन चुकी है, काफ़ी अच्छी उसने अवेयरनेस भी क्रिएट की है गांव के लड़कियों वगैरह के अंदर भी कि एटलीस्ट सैनिटरी पैड जो है वो यूज़ करना चाहिए। उसका सोर्सिंग, प्रोक्योरमेंट थ्रू आशा के थ्रू जो है वो हम उनको डिलीवर जो है वो करवा सकते हैं, और यूज़ कर दिया उसके बाद जो है कैसे उसका सेफ डिस्पोजल करना है, that is also the very key component. So उनको वो भी सिखाना। तो इस तरीके से हम adolescent के अंदर क्लिनिक के अंदर बात करें तो मेनली जो की कंपोनेंट जो है वो उनके न्यूट्रिशन, उनके सेक्सुअल हैबिट्स, उनका मेंटल हेल्थ एंड हम बोल सकते हैं कि एनीमिया एंड Menstrual Hygiene, ये जो कोर एरियाज जो है या इनको कंप्रहेंसिवली जो है वो टैकल करना है थ्रू एग्जिस्टिंग सिस्टम।
है ना। कोई नया सिस्टम नहीं बनाना, जो मेडिकल ऑफिसर है, सी एच ओ है सब सेंटर पे, उन्हीं को ही करना है, बराबर। बस एक फिक्स टाइम एंड डे थोड़ा सा उनको अलग दे दो तो लगे कि भाई government is serious about the adolescent health also. इतने Adolescent ने जो है वो क्लिनिक को विजिट किया, इतनों को सर्विस दी गई, है ना। हाँ, वो एक थोड़ी सर्विस बेस्ड जो है वो गवर्नमेंट को काफ़ी इंप्रूव करने की अभी ज़रूरत है। सो इसी के आशा के साथ जो है वीडियो का एंड करते हैं। Thanks for listening.